नमस्कार मित्रों, तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आपके पास कोई भी डायमंड है उसकी वैल्यूएशन आप कैसे डिसाइड कर सकते हैं। सबसे पहले कोई भी डायमंड आप एनालिसिस करते हैं तो उसकी फोर सी देखी जाती है। अभी ये फोर सी क्या है? कलर, क्लैरिटी, कैरेट और कट। ये जो फोर सी है वो देखे जाते हैं कोई भी डायमंड के भीतर। सबसे पहले हम ले लेते हैं कलर। अभी ये कलर क्या आता है? डायमंड है उसका अपना एक कलर होता है। अब डी ई एफ कलर जो आता है डी से शुरू होता है कोई भी डायमंड का कलर। अब ये डी ई एफ जो कलर है ना उसे हम कलरलेस इन लोकल मार्केट कहते हैं, यानी कि जो वाइट है वो बहुत वाइट कलर है, जो ब्लू is white आता है, सिल्वर वाइट आता है और वाइट आता है, तो उसे हम कलरलेस डायमंड कहते हैं। उसके बाद आता है जी एच आई. अभी जी एच आई क्या आता है? फेंट कलर आता है, जिसमें जो ब्राइटनेस है, वाइटनेस है वो कम हो जाती है और उसमें आपको येलो शेड थोड़ा सा हल्का सा दिखाई देता है। उसके बाद जे के आता है, उसमें से आप देख सकते हैं एल सी के डायमंड भी आ सकते हैं, लेकिन वो वाइट बेस ही आते हैं। उसके बाद एल एम एन आता है जिसे हम एल बी एल सी कहते हैं, जो डी बी के डायमंड भी आते हैं। और उसके बाद ओ प्लस जिसे हम फैंसी कलर के डायमंड कहते हैं। अभी डी ई एफ कलर है उसकी वैल्यूएशन सबसे ज़्यादा रहती है और उसमें डी कलर का आपके पास अगर डायमंड होगा तो उसकी वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा रहती है। लेकिन ये मैटर करता है ओनली वन सी में कि आपके पास फोर सी है वो सारे के सारे सी है वो अपर लेवल के होंगे तो ही उसी वैल्यूएशन ज़्यादा आएगी, वरना आपके पास डी अच्छा है लेकिन जो क्लैरिटी आती है, अभी ये क्लैरिटी क्या है, डायमंड के भीतर क्लैरिटी आती है I F यानी कि इंटरनली फ्लॉलेस, एफ एल यानी कि flawless, internally as well as externally flawless, जो सबसे बढ़िया आती है एफ एल, उसके बाद I F आता है, उसके बाद वी वी एस वन यानी कि very very small inclusion one आता है, उसके बाद वी वी एस टू आता है, उसके बाद V S one V S two very small inclusion one very small inclusion two, उसके बाद S I one S I two S I three. अब एस आई वन क्या आता है, स्मॉल इंक्लूजन आते हैं, और I one यानी कि inclusion I one I two I three. तो डायमंड की ये जो क्लैरिटी है उसमें इतने डिपार्टमेंट है। अभी आपके पास एफ एल का डायमंड होगा तो वो सबसे बढ़िया डायमंड होगा और I three का आएगा तो सबसे वीक डायमंड आएगा क्योंकि उसके भीतर इम्प्योरिटीज काफ़ी ज़्यादा होगी। तो ये दूसरी बात हो गई क्लैरिटी के बारे में। डायमंड के भीतर जो क्लैरिटी आती है वो क्या आती है, एफ एल से लेके I three तक आती है, तो उसका भी हमें नॉलेज होना चाहिए। जो क्लैरिटी को हम प्योरिटी इन लोकल लैंग्वेज बोलते हैं, तो प्योरिटी डायमंड की है जो डिपेंड करती है, लाइक कलर हो गया, क्लैरिटी हो गई, अगर कलर अच्छा है क्लैरिटी अच्छी है तो ऑब्वियसली आपका प्राइस, लेकिन अभी उसका कैरेट साइज भी देखा जाएगा। आपके पास कलर अच्छा है, क्लैरिटी अच्छी है, लेकिन कैरेट साइज नहीं है तो उसकी प्राइस आपको नहीं मिलेगा है।
अभी कैरेट साइज़ क्या आता है? कैरेट साइज़ यानी कि पॉइंटर डायमंड आता है, सॉलिटेयर डायमंड आपने नाम सुना होगा, वैसे डायमंड आते हैं। अभी ये कैरेट साइज़ है पॉइंटर के हिसाब से आते हैं, 18 सेंट का डायमंड होगा, 23 सेंट का डायमंड होगा, 25 सेंट का डायमंड होगा, 30 सेंट का डायमंड आएगा आपके पास, 50 सेंट का डायमंड आएगा। तो वो डायमंड है वो पॉइंटर डायमंड है, उसकी वैल्यूएशन ज़्यादा रहती है, तो वो कैरेट के हिसाब से आएगा। उसकी जितनी डायमंड की साइज़ बड़ी उतना डायमंड अच्छा और उसकी प्राइस वैल्यूएशन भी उतनी अच्छी, क्योंकि रेयर केस में मिलते हैं आपको बड़ी साइज़ वाले डायमंड। बाकी तो उसमें क्या होती है, इम्प्योरिटीज़ होती है, उसको कट आउट करना पड़ेगा और उसकी साइज़ कम हो जाएगी। लेकिन आपने कलर, क्लैरिटी और कैरेट के हिसाब से आप प्राइस नहीं रख सकते, इसीलिए ये आती है कट। यानी कि कट क्या आती है, डायमंड का आपने कटिंग कैसा किया है। डायमंड में फैंसी डायमंड है तो उसका कटिंग कैसा है, आरबीसी यानी कि राउंड ब्रिलियंट कट है डायमंड, तो उसका कटिंग कैसा है। तो सबसे पहले कटिंग में एक्सेलेंट आता है, एक्सेलेंट यानी कि सबसे बढ़िया डायमंड, तो एक्सेलेंट कट का डायमंड आता है। उसके बाद वेरी गुड कट का आता है, गुड कट का आता है, फेयर कट का आता है। तो ऐसे सारे के सारे प्रकार आते हैं डायमंड के कटिंग के भीतर। अभी आपके पास एक्सेलेंट कट का डायमंड है और कैरेट साइज उसके आपके पास ज़्यादा है, यानी कि एक कैरेट या उससे भी बढ़िया डायमंड आपके पास पाँच कैरेट का डायमंड है, पॉइंटर डायमंड है। उसके बाद आपके जो क्लैरिटी है वो एफ एल क्लैरिटी यानी कि फ्लॉलेस क्लैरिटी है और कलर है उसका डी है, तो आप सोच भी नहीं सकते उतने प्राइस आपको नेचुरली मिलेंगे। अगर वो नेचुरल डायमंड रहा तो आपको नेचुरली प्राइस मिलेगी। तो ये बात हो गई फोर सी के रिलेटेड। कोई भी डायमंड आप देखते हैं तो आप क्या सबसे पहले देखेंगे कि डायमंड का कलर कैसा है। भैया मेरे पास जो कलर आया वो लिस्ट में मैंने ले लिया, ए कलर है। उसके बाद उसकी प्योरिटी देखते हैं जिसे हम क्लैरिटी कहते हैं। दूसरा सी आ गया तो क्लैरिटी है वो कैसी है वो हमें देखनी है। उसके बाद कैरेट देखना है, डायमंड का कैरेट साइज़ कितना है, उसका वेट कितना है वो हमें मालूम होना चाहिए। और उसके बाद कट आता है, कट यानी कि एक्सेलेंट कट है तो भैया ऑब्वियसली उसकी प्राइस अच्छा मिलेगी। लेकिन मैं आपको बात कर दूं, अगर आपके पास कोई भी डायमंड है, एक्सेलेंट कट का डायमंड है और एन यानी कि डीबी कलर का डायमंड है, उसकी कैरेट साइज़ भी आपके पास ज़्यादा है और क्लैरिटी आप देख लीजिए उसकी क्लैरिटी I three है, तो आपको ऑब्वियसली बढ़िया दाम नहीं मिलेगा। क्योंकि कट चलो एक्सेलेंट हो गई, लेकिन उसकी कैरेट साइज़ है वो भी, चलो आपने मान लिया एक कैरेट का है तो वो भी एक्सेलेंट हो गया, लेकिन उसका जो कलर है वो डाउन है, यानी कि डाउन ग्रेड का कलर है। इसलिए जो ग्रेड का कलर जो डाउन जाएगा तो ऑब्वियसली उसकी प्राइस रेट तो उतनी मिलेगी नहीं आपको। और दूसरी बात यह कि उसकी क्लैरिटी भी वीक है, I three clarity या I one clarity है वो भी काफ़ी डाउन है, तो उसके जो डॉलर प्राइस मिलेंगे वो काफ़ी कम मिलेंगे।
तो ये बात हो गई भैया, कोई भी डायमंड आप देख रहे हैं तो उसमें ये आपको फोर सी तो मैटर करता ही है। अगर फोर सी सब सी बढ़िया रहे, यानी कि सब सी में आपने जो हमने पहले बात की कि कलर है तो वो डी आ गया, प्योरिटी है एफ एल आ गई या वी वी एस वन आ गई या वी एस वन आ गई, कैरेट है वो पॉइंटर आ गया, पचास सेंट वाला आ गया, एक कैरेट वाला आ गया, और कट है वो एक्सेलेंट या वेरी गुड आ गई, तो ऑब्वियसली उसकी प्राइस रेट काफ़ी बढ़ जाएगी और आपको काफ़ी मुनाफा भी हो सकता है। अगर आपको मालूम है फोर सी के बारे में, डायमंड में जो कटिंग के 18 पैरामीटर्स आते हैं तो 18 पैरामीटर्स के बारे में भी आपको मालूम होना चाहिए कि डायमंड का फैसेट कैसा है, बेजल फैसेट है, स्टार फैसेट है तो वो कैसे है, उसकी गर्डल है वो एक्यूरेट है, वो एक्सेलेंट कट में आएगा या नहीं आएगा, वो आपको मालूम होना चाहिए। तो ये सारी की सारी नॉलेज आपके पास होगी तो ऑब्वियसली आप डायमंड की price rate with use of Rapaport आप निकाल सकते हैं और आप फाइनलाइज कर सकते हैं कि भैया ये डायमंड मेरे पास है, उसकी वैल्यूएशन इतनी ही होगी।